Press the bell icon on the YouTube app and never miss another update.
यूपी के भईयों को पंजाब में फटकने नहीं देना है। मंच से पंजाब के सीएम यूपी वालों को गाली देते रहे। प्रियंका मुस्कुराती रही। कांग्रेस पार्टी की राष्ट्रीय महासचिव यूपी और पंजाब चुनाव में खड़ा कर रही हैं। यहाँ की जनसभाओं में वो खुद को यूपी की बेटी बताती हैं। यहाँ की महिलाओं, युवाओं की बेरोजगारी के मुद्दों पर तीखी बहस करती हैं, लेकिन उनके ये तेवर सिर्फ यूपी बॉर्डर तक रहते हैं। पंजाब पहुंचने के बाद यही यूपी वाले उनके लिए बाहरी हो जाते हैं। पंजाब में प्रचार के दौरान उन्होंने कहा कि पंजाब पंजाबियों का है, यहाँ कोई नई राजनीति नहीं मिलेगी। ये जो बाहर से आते हैं उन्हें पंजाबियत सिखाइए। इस पर चन्नी माइक लेकर कहते हैं कि यूपी दे, बिहार दे, दिल्ली दे भैये आके इते राज नहीं कर दे। इस पर प्रियंका खुद भी नारे लगाने लगती हैं। अब प्रियंका चन्नी के साथ वाराणसी में रविदास जयंती पर आ रही है। आइए आपको यूपी वालों के लिए भैया कहने के मायने भी समझाते हैं। दरअसल महाराष्ट्र में बाल ठाकरे के दौर में यूपी बिहार के लोगों को एक खास शब्द भैया कहकर पुकारा जाने लगा था। तभी से यह एक शब्द यूपी के लोगों के लिए गाली की तरह हो गया है। दूसरे राज्यों में यहाँ के शख्स को कोई भैया कह दे तो मारपीट की नौबत तक आ सकती है। इस सब के बावजूद पंजाब चुनाव के प्रचार में प्रियंका की मौजूदगी में यूपी के लोगों को भैया और बाहरी कहने का मामला सामने आया है। यूपी दे, बिहार दे, दिल्ली दे भैया आके इते राज नहीं कर दे, ये वाकया पंजाब के रूपनगर का है। 15 फरवरी को प्रियंका गांधी पंजाब के मुख्यमंत्री चरणजीत सिंह चन्नी के साथ यहां पहुंची थी। रैली के बाद वे मंच तक आई, हाथों में माइक लेकर अपनी बात शुरू की। बोली, समझदारी का इस्तेमाल करो, चुनाव का समय है, लंबी लंबी बातें नहीं कहना चाहती, लेकिन पंजाब के लोगों, बहनों, भाइयों, जो आपके सामने है उसे ठीक से पहचानो। आप में बहुत विवेक है, समझदारी है, उस समझदारी का इस्तेमाल करो। फिर बोली, पंजाब पंजाबियों का है, पंजाब को पंजाबी चलाएंगे, अपनी सरकार बनाओ, यहाँ कोई नई राजनीति नहीं मिलेगी। ये बाहर से जो आते हैं आपके पंजाब में, उन्हें सिखाइए पंजाबियत क्या है, पंजाब मेरी ससुराल है। बस प्रियंका के इतना बोलते ही चन्नी अपने हाथ में माइक लेते हैं और कहते हैं, प्रियंका पंजाबियां दी बहू है।
यूपी दे, बिहार दे, दिल्ली दे भैये आके इतराज नहीं कर दे, यूपी के भैयों को पंजाब में फटकने नहीं देना है। चन्नी के इतना कहते ही जो बोले सो निहाल के नारे लगते हैं। प्रियंका हंसती रहती है और खुद भी नारे लगाना शुरू कर देती हैं। यूपी वालों को बाहरी बताकर आज चन्नी और प्रियंका यूपी दौरे पर। बता दें कि प्रियंका गांधी और पंजाब के सीएम चरणजीत सिंह चन्नी यूपी आने वाले हैं। चन्नी रविदासिया पंजाबी हैं और रविदास जयंती के मौके पर वे दोनों वाराणसी स्थित रविदास मंदिर पहुंचेंगे। चन्नी के अलावा पंजाब से बड़ी संख्या में दलित सिख समुदाय के लोग रविदास जयंती के कार्यक्रम में शामिल होने वाराणसी पहुंच रहे हैं। यानी प्रियंका यूपी के रास्ते पंजाब के दलित वोटरों को साधने की तैयारी में है।